नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, यदि आप पेरेंट्स हैं, गार्जियन हैं और आपके बच्चे स्कूल में पढ़ने जाते हैं तो आज की खबर आपको चौंका भी देगी और आपको गुस्सा भी आ सकती है। दोस्तों, कल्पना कीजिए कि आपका बच्चा पढ़ने के लिए स्कूल जाता है। स्कूल जाने के बाद आपको पता चलता है कि आज मेरे बच्चे को स्कूल में छुट्टी है, और छुट्टी ऐसी कि भारत के सभी स्कूलों की छुट्टी नहीं है, सभी स्कूल शुरू है, क्योंकि ना ही किसी गवर्नमेंट हॉलीडे है कोई, और ना ही किसी कलेक्टर ने कोई ऑर्डर निकाला है, ना ही कोई एजुकेशन ऑफिसर ने ऑर्डर निकाला है कि आज छुट्टी है। लेकिन सिर्फ आपके बच्चे की स्कूल में छुट्टी है ये पता तब चलता है जब आपके बच्चे स्कूल में पहुंच जाते हैं। ऐसे ही घटना nagpur के Bishop Cotton School, जो CBSE स्कूल है, जो सदर में है, उस स्कूल में घटी है कि बच्चे स्कूल तो आए, लेकिन वहाँ के स्टाफ ने किसी के कहने पे बाहर से ही बच्चों को घर भेज दिया। नमस्कार दोस्तों, अभी हम लोग उपस्थित हैं Bishop Cotton, जो कि वीसीए ग्राउंड के पास में स्कूल है, वो Bishop Cotton School है। मैं आपको बता दूं कि ये स्कूल अंदर के अंदर में दो भागों में बटा हुआ है। मेरे पीछे जो आप देख रहे हैं, जहां बच्चे खेल रहे हैं, ये Bishop Cotton का स्टेट, अ, गवर्नमेंट की जो स्कूल होती है, ये स्टेट, अ, वाले बच्चे यहाँ पे पढ़ रहे हैं, स्टेट, अ, के यहाँ बच्चे पढ़ रहे हैं, खेल रहे हैं। यानी कि आज स्कूल शुरू है, आज 1 फरवरी है और स्कूल बंद नहीं है। अब हम आपको दिखाने वाले हैं कि दूसरी तरफ जो जहां हम खड़े हैं, ये जो जगह है ये Bishop Cotton का ही जगह है, लेकिन बाउंड्री के उस साइड जहां बच्चे खेल रहे थे वो स्टेट, और इस साइड ये CBSE स्कूल है। अब मैं आपको एक फ़र्क दिखाने वाला हूं और एक ऐसा खुलासा करने वाला हूं जिसे देखकर आप भी चौंक जाएंगे कि क्या इस तरीके से भी आपसी विवाद में देश के बच्चे, जो देश का भविष्य माने जाते हैं, ऐसे लोगों के जीवन, उनका भविष्य दांव पे लगाया जा रहा है। क्यों? क्योंकि आज इधर के बच्चों को छुट्टी दी गई है, यानी कि CBSE के बच्चे स्कूल में नहीं है। कलेक्टर ने, गवर्नमेंट ने किसी प्रकार की कोई छुट्टी आज अप्रोच नहीं किया है, कोई नोटिस नहीं निकाला है, जिसका जीता जागता उदाहरण हमने आपको दिखाया कि दूसरी तरफ जो, अ, स्टेट के बच्चे हैं वो स्कूल में है, खेल रहे हैं, यानी कि स्कूल शुरू है। लेकिन इस तरफ जहां, अ, CBSE स्कूल है वो सन्नाटा है, पूरी तरह से सन्नाटा है, एक भी बच्चे नहीं है। हम आपको क्लासरूम्स वगैरह भी दिखाएंगे कि यहाँ पे पूरी तरह से बंद है और यहाँ के जो प्रिंसिपल है, मैनेजमेंट है, जो भी लोग हमें यहाँ मिलेंगे, हम उनसे बातचीत करने की कोशिश भी करेंगे कि आखिर मामला क्या है, आखिर स्कूल बंद क्यों है, आखिर इसके पीछे का रीज़न क्या है। और कहीं ना कहीं यह प्रतीत होता है कि इसमें एक बड़ा खुलासा जरूर आज आप सबके बीच हम लेकर आएंगे, सिर्फ BCN पे। चलिए आगे देखते हैं कि क्या होता है। इस स्कूल की जो प्रिंसिपल है मिसेज मॉडलिन दिवस्कर मैम, हम उनसे बातचीत करेंगे और पूछेंगे कि आखिर वजह क्या है और सारी सच्चाई आप तक हम जरूर बताएंगे।
यहाँ पे मिस सोनिया सिंह, जिनको रचना सिंह मैडम ऑर्डर्स देते हैं, उन्होंने बाहर ही स्टाफ को कलेक्ट किया, मेन गेट के बाहर वहाँ पे स्टाफ को कलेक्ट किया और वहाँ पे उन्होंने पेरेंट्स को उनके ऑर्डर्स पे शुभदा तिमोथी मैडम ने स्टाफ को ऑर्डर दिया कि आप मैसेजेस भेजो ग्रुप्स में, जो क्लास ग्रुप्स बने होते हैं व्हाट्सएप पे, कि आज छुट्टी है।
अब हम आपको ये भी बताएंगे कि रचना सिंह कौन है, इस सबके मास्टरमाइंड रचना सिंह आखिर कौन है, इसका व्यक्तित्व कैसा है, यह हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले ये रिपोर्ट आप पूरी तरह से देख लीजिए।
ये सब करने की वजह से स्कूल का जो माहौल है, स्मूथ फंक्शनिंग जो है, बच्चों का जो फ्यूचर है, टीचर्स के लिए जो चीज़ें होनी चाहिए, ट्रेनिंग होना चाहिए, प्रॉपर सारी बातें होनी चाहिए, वो कुछ भी नहीं हो रही है स्कूल में, कुछ भी नहीं हो रही है।
दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एक यूडाइस नंबर पे एक ही प्रिंसिपल अपॉइंट होते हैं किसी भी स्कूल में, लेकिन रचना सिंह ने यहाँ पे दो प्रिंसिपल अपॉइंट किया, यानी कि एक जो उनके हिसाब से चले वही लोग उन्हें वहाँ चाहिए।
सर, ये जो है यहाँ पे एक ही यूडाइस नंबर है, यहाँ पे एक यूडाइस पे एक ही प्रिंसिपल अपॉइंट होती है, लेकिन रचना सिंह मैडम के ऑर्डर्स पे यहाँ पे एक स्कूल में दो प्रिंसिपल को अपॉइंट किया गया है। मैं यहाँ पे 2020 में अपॉइंट हो चुकी हूँ।
वहाँ के जो प्रिंसिपल है मॉडलिन तिवस्कर जी, मॉडलिन तिवस्कर जी ने स्कूल ट्रिब्यूनल में इसकी, अ, केस डाला और वहाँ से ये स्टे आया कि यहाँ की जो प्रिंसिपल है अभी जो है वही रहेंगी, यानी कि मॉडलिन तिवस्कर ही यहाँ प्रिंसिपल रहेंगी, जिसको लेकर के एक फरवरी की शाम को ही अमितेश कुमार जो यहाँ के nagpur सीपी हैं, कमिश्नर ऑफ पुलिस हैं, उन्होंने दोनों पक्ष को बुलाया और इस बात को देखा, कोर्ट का ऑर्डर वगैरह को देखा, तो उन्होंने साफ तरीके से ये कहा कि भाई अभी जो है प्रिंसिपल आधिकारिक रूप से मॉडलिन तिवस्कर ही हैं और वही इस स्कूल के अभी प्रिंसिपल है, जब तक इस पे कोई आधिकारिक फैसला कोर्ट का नहीं आता है। इसलिए रचना सिंह को, सोनिया सिंह को, इन सबको आगाह किया गया है कि इसमें अब इंटरफेयर ना करें। और आपको ये बता दूं कि सोनिया सिंह ये धर्मपेठ में एक Bishop Cotton School है जो स्टेट का है। अब स्टेट की जो वहाँ की प्रिंसिपल है उनको रचना सिंह CBSE ट्वेल्थ तक की जो स्कूल है यहाँ पे, उस वहाँ के प्रिंसिपल बनाना चाहती है।
और स्टे ऑर्डर जब आपको कोर्ट ने दिया है तो आप उसका मान सम्मान करिए, आप रुकिए ना, आप अपना फाइल करिए, जब आपको लगेगा आप करिए। आप, आप टीचर्स को, स्टूडेंट्स को, पेरेंट्स को बीच में क्यों लेके आ रहे हैं? ये मेरी और उनका लड़ाई है जो कोर्ट में चलनी चाहिए। आप अपने बंदों को यहाँ भेज रहे हैं और आप ये सारी चीज़ें कर रहे हैं, स्कूल बंद करवा दे रहे हैं, ये सब करने में क्या अर्थ है?
यानी कि बच्चों के भविष्य के साथ में एक खिलवाड़ किया जा रहा है और खिलवाड़ करने का पीछे का रीज़न कौन है, वो व्यक्ति कौन है, वो चेहरा कौन है, तो कहीं ना कहीं से शायद एक बड़ा सवाल उठता है कि क्या रचना सिंह और उनकी जो, जो टीम है, जो उनके साथ लोग हैं, क्या उनकी वजह से बच्चों की लाइफ ख़राब हो रही है? अपनी मर्जी से छुट्टी दे रहे हैं, लोगों को ब्लैकमेल कर रहे हैं, या फिर किसी की पेमेंट रोक देते हैं, कई चीज़ें हैं। और आपको बता दूं कि वही रचना सिंह हैं जो, अ, जबलपुर पीसी सिंह की जो केस है, जो लगभग दस हज़ार करोड़ का मामला है, उसमें सबसे करीबी अगर कोई, अ, बताई जाती हैं तो रचना सिंह बताई जाती हैं, जिसे ईओडब्ल्यू की तरफ से नोटिस मिला है। उनके हस्बैंड को भी ईओडब्ल्यू की तरफ से नोटिस मिला था, जिसमें ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जैन को उन्हें दिल्ली में हाजिर होना था। तो ये रचना सिंह पहले ही विवादों में घिरी हुई एक लेडीज़ मानी जाती हैं और इन पे जो अभी तक कंप्लेंट्स गई ईओडब्ल्यू के, उसमें यही गए हैं कि इन्होंने भू माफिया जैसे काम किए हैं, कई स्कैम किए हैं, ज़मीन को हेराफेरी की है। ऐसी कई मामले आज भी रचना सिंह के ऊपर है जो ईओडब्ल्यू के पास में कंप्लेंट्स गई हैं, जो हमारे पास में जानकारी आई है। तो अब हम रचना सिंह को इन्वाइट करेंगे, आखिर वो क्या कहते हैं वो भी हम जानेंगे और इस सिलसिले से जुड़े हर खबर हम आप तक लेकर आएंगे, क्योंकि ये सिलसिला यहाँ समाप्त नहीं होता, ये सिलसिला यहाँ से शुरू होता है। वीडियो जर्नलिस्ट अखिलेश भारद्वाज के साथ मैं वीर सिंह, INBCN NEWS। इस सब के पीछे एक बड़ी कहानी है और मैं एक साथ सब कुछ बताऊंगा तो शायद आप चीज़ें समझ नहीं पाएंगे और मुझे ऐसा लगता है कि मैं एक एक पार्ट करके आपको मैं सब कुछ बताऊंगा और इसके लिए आप हमारे साथ बने रहें और हमारे अगले वीडियो का इंतज़ार कीजिए और देखते रहिए आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ सिर्फ INBCN NEWS पे। जय हिंद।